श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। आप सभी के भी संतान उत्पत्ति में अगर कोई दिक्कत हो रही हो तो आप सभी को भी सरल से तीन उपाय वीडियो में है, कोई एक उपाय करना चाहिए। गुरुजी कहते हैं, जब नारी के जीवन में अपूर्णता हो, संतान उत्पत्ति में दिक्कत हो, पुत्र प्राप्ति की इच्छा हो तो इन उपायों को कर लेना चाहिए। यह उपाय सिद्ध उपाय हैं। लाखों पत्र गुरु जी के पास ऐसे आते हैं जिनमें स्पष्ट स्वरूप में लिखा होता है कि हम सभी को इन उपायों को करने से दस वर्ष बाद, पंद्रह वर्ष बाद, सात आठ साल बाद पुत्र प्राप्ति हुई है या संतान प्राप्ति हुई है। अगर विश्वास से किए जाए तो यह उपाय चमत्कारी है, परंतु इन्हें सही विधान से नहीं कर पाते हैं, जिस कारण से आप सभी जो है कहीं ना कहीं कई बार उपाय करके असफल हुए होंगे। परंतु सीधे तरीके से, सरलतम तरीके से, विश्वास से पूरा वीडियो सुनकर उपाय किया जाए तो लाभ निश्चित होता ही है। तो पहला उपाय जो सबसे सरल है और सबसे प्रमुख और सबसे जो है प्रसिद्ध उपाय है, जिसको करने से लाखों लोगों को लाभ हुआ है, वह आपको साझा करना चाहूँगी, जिसमें गुरुजी कहते हैं रजस्वला धर्म अर्थात पीरियड जिसे मासिक धर्म कहा जाता है, उसके सातवें दिन। जैसे आपके संतान उत्पत्ति आप चाहते हैं, मासिक धर्म हर महीने आता है, उसके सातवें दिन आप नोट कर लीजिए, वीडियो को सेव कर लीजिए, जब भी आपको उपाय करना हो तो आपको सातवें दिन जो है सफ़ेद आंकड़े की जड़, जैसे आंकड़े जो है जैसे जिसे अलग अलग नामों से कहा जाता है, मैंने स्क्रीन पर दिया हुआ है, वह एक गुलाबी रंग के फूल आते हैं, परंतु किसी किसी में बहुत प्रमुख, बहुत विशेष, अधिकतर में जो है सफ़ेद रंग का आंकड़ा ही प्राप्त होता है। आंकड़े के फूल, पत्ती और आंकड़े की जड़ के महादेव के कई उपाय प्रचलित है, जिसमें यह संतान उत्पत्ति का बहुत अच्छा माना जाता है। तो सफ़ेद आंकड़े की जड़ लेनी है आपको किसी भी तिथि में, चाहे तो सोमवार के दिन, चाहे तो प्रदोष व्रत, चाहे मंगलवार, किसी भी अच्छे दिन को देखकर आप वह जड़ जो है उठाकर तोड़कर, अर्थात थोड़ा खड्डा खोदिए, उसमें पति पत्नी एक साथ जाकर अगर उस जड़ को निकाल कर लाकर घर लेकर आ जाते हैं और उसे साफ सुथरा कर लेते हैं। जैसे मिट्टी की वस्तु है तो थोड़ा साफ सुथरा करना जरूरी है। इसे ले जाकर चले जाए महादेव के मंदिर में, साथ ही एक लाल कपड़ा जिससे कि आप इसे बांध सके पूर्ण रूप से, ताकि आप इसे कमर में धारण कर सके। तो आप सभी को जो है इसका एक विधान है, पूजा की थाली में यह जड़ रख लीजिए, छोटा सा एक टुकड़ा लाल रंग का भी रख लीजिए और लाल धागा ले लीजिए, और साथ के साथ आप सभी को एक गोलबत्ती का घी का दीपक ले जाना होगा शिव मंदिर में। पूजा करने जा रहे हैं तो विधि विधान से आपकी इच्छा शक्ति सामर्थ्य है, आप महादेव का पूजन पति पत्नी साथ में करते हैं तो अत्यधिक शुभ माना जाता है, नहीं तो अकेले भी आप कर सकते हैं। आप सभी को शिवलिंग पर विधि विधान से जल चढ़ाना होगा, गोलबत्ती का घी का दीपक लगाना होगा और विधान से पूजा नियम कर लेना होगा। उसके बाद आप सभी को महादेव और माता रानी का स्मरण करें और तुमरुका जी का इस उपाय को करने के लिए नाम लेना है। किसका नाम लेना है? तुमरुका जी का नाम लेना है। और वह सफ़ेद आंकड़े की जड़ महादेव के शिवलिंग में से आपको कितनी बार उतारनी है?
21 बार गोल गोल करके जो शिवलिंग है उस पर से उतार लेनी है। घर पर किसी भी स्वरूप में यह उपाय नहीं किया जाएगा, इस बात का ध्यान रखें। वहीं पर महादेव की तरफ अर्थात शिवलिंग की तरफ आपको देखते रहना है एकटक, और उसे लाल कपड़े में छोटे से में आप बांध लीजिए ताकि कहीं भी गिरे ना और आपके जो है कमर इत्यादि में जो है दिक्कत ना हो। कहने का अर्थ है कि कई बार होता क्या है कि कमर इत्यादि में वह जो जड़ होती है अगर लाल कपड़े में नहीं बांधेंगे तो कहीं इधर उधर गिर जाएगा या आपके खरोंच इत्यादि से आ जाएगी। तो लाल कपड़े में इसे जो है जड़ को आप बांध लीजिए और वहीं पर शिवलिंग की तरफ देखते हुए आप जो है विशेष तौर पर लाल धागे में इसे बांध लीजिए, ठीक है। लाल धागे में बांध लिया, लाल कपड़े में बांध लिया, इसे अपने कमर में आप सभी को मासिक धर्म के सातवें दिन बांध लेना है, ठीक है, बांध लीजिए। उसके बाद आप सभी को महादेव के आगे प्रार्थना करती करनी है कि हे महादेव, मैं अपूर्ण हूँ, मुझे पुत्र प्राप्ति की इच्छा है या जो भी संतान प्राप्ति की इच्छा है वह कहें। और आप कहें कि मैंने आज रजस्वला धर्म के सातवें दिन आंकड़े की, सफ़ेद आंकड़े की जड़ आप में से 21 बार उतार कर अपने कमर में धारण किया है, लाल कपड़े में, लाल धागे में। कृपया आपसे अनुरोध है मेरे जीवन में मुझे संतान सुख देना, ऐसी प्रार्थना करते हुए आप सभी को आ जाना है घर। गुरु जी कहते हैं मात्र तीन महीने में अगर आप विश्वास से करेंगे ना तो आपको संतान की प्राप्ति होगी। जैसी आप संतान चाहते हैं, जैसी अपेक्षा से आपने यह उपाय किया है, वह अपेक्षा आपके निश्चित रूप से पूर्ण होगी। तो करके देखिएगा, सावन का महीना आ रहा है और साथ के साथ अभी आषाढ़ महीना है, किसी भी शुभ तिथि में देखकर किसी भी दिन आप कर सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। इसमें कोई विशेष मापदंड नहीं है कि कोई दिन देखें, किसी तिथि पर करें, ऐसा कुछ भी नहीं है। इक्कीस बार व्यक्ति के ऊपर से उतारा कर लेना है, अर्थात शिवलिंग में से उतारा कर लेना है, गोल गोल घुमा लेना है इक्कीस बार, ट्वेंटी वन बार, और रजस्वला धर्म के सातवें दिन कमर में बांध लेनी है। आप सभी को यह कितनी बार बांधना है, आपके प्रश्न आते हैं। कम से कम गुरुजी ने कहा है, ऐसा गुरुजी ने नहीं कहा कि आप कितने दिन बांधें, जितने दिन अगले मासिक धर्म आने तक बांध सकते हैं तो यह तो और अच्छा शुभ रहेगा। इस बीच में आप सभी अपने पति के साथ रहते हैं और जो है महादेव का नाम लेकर प्रभु मंत्रों का स्मरण कर कर संतान प्राप्ति के लिए महादेव का स्मरण करते हैं तो निश्चित ही संतान सुख आपको अगले एक महीने बाद आपको देखने को स्वतः ही मिल जाएगा। मात्र तीन महीने में गुरुजी कहते हैं मनोकामना पूर्ण हो जाएगी। संभव हो तो तीन महीने लगातार बांधिए, नहीं तो मात्र आप एक महीना भी बांध लेंगे तो पर्याप्त रहेगा। तो यह हो गई प्रथम उपाय की बात। बढ़ते हैं दूसरे उपाय की तरफ। यह है विशेष तौर पर पीपल के पत्ते का उपाय। गुरुजी कहते हैं कुंदकेश्वर महादेव का आपको नाम लेना है। किसका नाम लेना है? कुंदकेश्वर महादेव का नाम इस उपाय को करने के लिए। कोई भी प्रश्न हो कमेंट्स के माध्यम से पूछ लीजिएगा, आपका अपना चैनल है, सभी सवालों के जवाब आप प्राप्त करेंगे। आपको लेना है एक पीपल का पत्ता, कुंदकेश्वर महादेव का नाम लेकर इसे लेकर चले जाएं महादेव के मंदिर में। दो तीन पीपल के पत्ते ले लीजिए, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अब आप सभी को किसी भी शुभ तिथि में शिवलिंग पर पीपल के पत्ते चढ़ा देने हैं कि हे महादेव, मेरे जीवन में जो भी प्रार्थना है, जो भी मनोकामना है, वह कहकर शिवलिंग में चढ़े हुए जो पीपल के पत्ते हैं उठाकर घर ले आएँ।
और कहीं से भी गौ माता के दूध का प्रबंध कर लीजिए। और रात्रि में सोने से पहले, जब पति पत्नी संबंध बनाए उससे पहले रात्रि में सोने से पहले शिव पर चढ़े हुए जो पीपल के पत्ते हैं उन्हें आप सभी को उबाल लेना है दूध में गौ माता के, ठीक है। फिर आप सभी को प्रतिदिन लगातार तीन दिन इस दूध को पति पत्नी को पी के सो जाना है। जिस कामना के तहत आप शिवलिंग पर पीपल के पत्ते चढ़ाए हैं, वहाँ से उठा कर लाए हैं, कुंदकेश्वर महादेव का नाम लेकर गौ माता के दूध में आपने उबाल कर पिया है, उसी समय आपकी मनोकामना पूर्ण होगी। मात्र तीन दिन यह उपाय करके देखिए। तमाम डॉक्टरों के चक्कर लगाने से अच्छा है कोई उपाय कर लिया जाए। फल तो इसका किसी न किसी स्वरूप में मिलता ही है, चमत्कार होता है। तो हमने बात कर ली दो उपाय की। तीसरा उपाय है पशुपति व्रत। गुरु जी के पास स्पष्ट स्वरूप में कई तरह के पत्र आते हैं जिनमें लिखा होता है कि मात्र पाँच दिन के, पाँच सोमवार के पशुपति व्रत करके उन्हें पुत्र संतान की प्राप्ति हुई है, दस साल, पंद्रह साल, बीस साल। तो पशुपति व्रत की संपूर्ण विधि मैंने अपने चैनल पर वीडियो के माध्यम से करके दिखाई है। कमेंट्स में मैं पिन कर दूंगी, आप सभी उसे देखिएगा। मात्र पाँच सोमवार संकल्प के तहत प्रथम दिन संकल्प लीजिए कि महादेव मैं पाँच सोमवार के आपके व्रत कर रही हूँ। आप इस संकल्प के तहत जैसे अपने दाहिने हाथ में चावल या फूल लेकर नाम गोत्र बोलिए और अपनी मनोकामना बोले कि हे महादेव, मैं संकल्प के तहत आज अपनी जो है विशेष मनोकामना, जो संतान प्राप्ति, पुत्र प्राप्ति की इच्छा के तहत आपका पशुपति व्रत कर रही हूँ, मेरी मनोकामना पूर्ण करें और मुझे शिव के समान पुत्र प्राप्ति करवाएं। ऐसी प्रार्थना करते हुए आपको पशुपति व्रत एक बार प्रैक्टिकल स्वरूप में करके देखना है। लाख गुना लाभ यह मिलने वाला व्रत है। पशुपति व्रत करने से लाखों लोगों की नौकरियां लगी हैं। पशुपति व्रत करने से लाखों लोगों के विवाह हुए हैं। पशुपति व्रत करने से लाखों लोगों को संतान प्राप्ति हुई है। नियमित महादेव की पूजा अर्चना करने से निश्चित ही पुत्र रत्न की प्राप्ति होती है। स्वयं श्री कृष्ण भगवान ने शिव शिव पूजा की थी, महादेव की उपासना की थी, तब संतान उत्पत्ति हुई थी, शास्त्रों में वर्णित है। तो निरंतर महादेव की उपासना करें, निश्चित ही आपकी मनोकामना पूर्ण होगी।